So now Adani total gas limited, अब देखिए मैं आपको बता दूं Adani total gas के ऊपर हम लोग बात तो कर रहे हैं, लेकिन एक्चुअल में Adani total gas के ऊपर बात करना है यानी कि सब स्टॉक के ऊपर बात करना है, यानी adani group के कोई भी स्टॉक के ऊपर आप बात करोगे सब में एक ही मूव बन रहा है, ये आप समझिए। तो आप एक को अगर ट्रैक करेंगे तो आपको सब कुछ मिल जाएगा। तो अभी हम बात करेंगे Adani total gas के ऊपर, और आप यहाँ पर पूछ रहे थे कि इस स्टॉक के अंदर अभी क्या करें। देखिए बहुत कुछ है, एक छोटा सा सिग्नल मिला है अडानी एंटरप्राइजेस जो कि आपकी मेन कंपनी है, वहां से आपको थोड़ा सा मिल रहा है। अब वो क्या देखने को मिल रहा है वो मैं आपको बताऊं। कुछ तो पॉजिटिव यहाँ पर चल रहा है, कुछ तो यहाँ पर एक, एक स्टोरी ना लिखने वाली बात है। और यहाँ पर एक मैं आपको बता, बता, बात बताऊं यहाँ पर, और आप देखिए जैसे कि यहाँ पे अडानी एनर्जी सॉल्यूशंस, इसका नाम था अडानी ट्रांसमिशन, वो यहाँ पर थोड़ा सा हाईएस्ट साइड जा चुका है। तो Adani total gas ये आपका एक ऐसा स्टॉक है, और अडानी विलमार, ये दो आपके एक ऐसे स्टॉक्स हैं जो कि अभी अपने रेंज से बाहर नहीं निकले हैं, जबकि अडानी एनर्जी सॉल्यूशंस यानी कि Adani total, Adani transmission, Adani enterprises बहुत अच्छा कर रहा है इस वक्त, और यहाँ पर अडानी, अ, जो ग्रीन एनर्जी है वो आपका अलग जा चुका है। सिर्फ और सिर्फ अडानी विलमार और Adani total gas ही बचे हैं। और अब देखिए ये, ये बहुत समझ से बाहर है। देखिए मैं एक बार बात करता हूँ, दो बार बात करता हूँ इसके ऊपर, लेकिन उस बात को आप नोट कर लिया करिए, क्योंकि चल क्या रहा है उसका एक ब्यौरा है आपके पास। यहां पर Adani total gas को आप छोड़िए, अडानी एंटरप्राइजेस पर आइए। अडानी एंटरप्राइजेस से ही आपकी रिकवरी होगी। और अडानी एंटरप्राइजेस आप ये समझिए कि एक बार इस जंक्चर से बाहर निकल गया, ये लेवल से बाहर निकले तीन हजार और बत्तीस सौ, यानी कि बत्तीस सौ वो लेवल है जहां से अडानी, अ, अडानी, अ, एंटरप्राइजेस में जब न्यूज़ आई थी adani group के अंदर, तो अडानी के जो शेयर्स हैं वो बत्तीस सौ के आसपास था Adani enterprises. Adani total gas था भी, वो भी यहीं पर कुछ तीन हज़ार या अट्ठाईस सौ के लेवल पर था, वहीं से टूटना स्टार्ट करे। तो अडानी एंटरप्राइजेस सिर्फ और सिर्फ, सिर्फ और सिर्फ आठ सौ रुपये दूर है अपने उस लेवल से। सबसे पहली बात नोट करने वाली, सिर्फ और सिर्फ इतनी रह गई, जबकि हजार के आसपास का लो है इसका। दूसरी बात, अडानी एंटरप्राइजेस के अंदर एक बहुत बड़ी रेंज थी जो कि मैंने आपको बताई थी, और ये रेंज स्टार्ट हुई थी आपकी जून से, एक्चुअल में मई, लास्ट मई से स्टार्ट हुई थी, और अभी तक ये रेंज में फंसा हुआ था। देखिए कैसे वर्क कर रहा है। आप एक पाइप, एक पाइप के तौर पर आप समझ सकते हैं, यहां से सपोर्ट लेता था इस, इस लेवल से, तेईस सौ बावन रुपए के लेवल से, जबकि मैंने आपसे कहा था कि बाईस सौ पच्चीस के बाद बहुत तेज यहां पर चलने वाले हैं अडानी एंटरप्राइजेस। हुआ क्या है, यहां पर आपको अट्ठाईस सौ के लेवल तुरंत, तुरंत ही दो दिन में आपको देखने को मिल गया। लेकिन वहां से जब वो न्यूज आ गई थी कि अरे अभी सुप्रीम कोर्ट ने अभी इन्हें क्लीन चिट नहीं दी है, तब से यहां पर माहौल बिगड़ गया और उसके बाद सेलिंग आ गई। ठीक है, अभी फिलहाल क्या है, 2580 का लेवल क्रॉस किया है, जो कि ये हाई था और इसके अंदर चल रहा था अडानी एंटरप्राइजेस, ये है। तो अभी यहाँ पर ना अडानी एंटरप्राइजेस वापस 2640 पर आ चुका है और 2580 के ऊपर निकल चुका है और आज भी क्लोजिंग जो है वो हायर साइड हुई है। हालांकि प्रीवियस डे यानी कि आप देखिएगा फ्राइडे के दिन का यहाँ पर जो है ना वो हाई नहीं निकला है इसके अंदर, लेकिन अगर वो निकल जाता है और ये अट्ठाईस, ये सत्ताईस सौ, एक्चुअल में ये अट्ठाईस सौ नहीं सत्ताईस सौ साठ के लेवल है। अडानी एंटरप्राइजेस में जैसे ही 2760 का लेवल निकलेगा ये कहीं ना कहीं आपका 3000 की ओर जाएगा। तो इस पर नजर रखिए, स्टोरी कहीं ना कहीं तो बिल्ड हो रही है, स्टोरी तो बन रही है यहाँ पर adani group के अंदर। और ये जो रेंज थी हमारी जो बताई हुई 2225 की और 2138 की, ये रेंज मतलब है प्रोटेक्टिव रेंज रही है अडानी एंटरप्राइजेस के अंदर और रही भी है। जब मैंने आपको बताया तो ये रेंज सबसे इफेक्टिव रेंज है और यहीं पर आकर सपोर्ट भी लिया था ये, तो ये यहाँ पर ध्यान रखिए। खैर वो तो बहुत दूर के लेवल निकल चुके हैं, हम तो अभी जो रिस्पेक्ट देंगे वो अभी देंगे 2580 के लेवल पर। और कल का दिन इंपॉर्टेंट है, मतलब ये वीक अडानी एंटरप्राइजेस में कुछ बड़ा होने वाला है यहाँ पर, ये तो समझ में आ रहा है। और ये 2760 के लेवल पर ध्यान रखिए बस। और अब देखिए adani group के अंदर आपके एफ एंड स्टॉक सिर्फ दो हैं, अडानी पोर्ट और अडानी एंटरप्राइजेस, बाकी सब नॉन कैश स्टॉक्स हैं, कैश स्टॉक्स हैं एक्चुअल में। तो वो यहाँ पर आप देखिए कि 5 गुना यहाँ से चलेगा तब जाके ये अपने हाईएस्ट लेवल पहुंचेगा, तब आपका पैसा रिकवर होगा तीन हज़ार रुपये, तीन हज़ार रुपये। मतलब हम बात कर रहे हैं कि वापस से वैल्यूएशंस इतनी ज़्यादा बढ़ जाना जो कि हम पहले देख चुके हैं, पी रेशियोज 400 के आसपास हमने देखा है, 400 600 के आसपास, तो वापस हो पाएगा ये नहीं हो पाएगा, बहुत मतलब ये कठिनाई वाली बात है। मतलब एक तरफ से एक तरफा 5 गुना हो जाना बहुत बड़ी बात है। तो आप देखिए यहाँ पर रिकवरी आएगी तो एकदम आ जाएगी, क्योंकि 20-20% के अगर दो सर्किट भी लग गए 40% रिकवर हो जाएगा ऑलमोस्ट। यहाँ पर आप देखेंगे कि यहाँ पर आपको ऑलमोस्ट यहाँ पर 400 कहीं ना आसपास बढ़ता हुआ नजर आ जाएगा, ऑलमोस्ट यहाँ पर बढ़ता हुआ नजर आएगा। तो यहाँ पर है तो गेन करने में कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन वो कैसे होगा ये बात है। तो चलिए ठीक है, यहाँ पर देखते हैं। लेकिन शायद, शायद देखिए इलेक्शन भी आसपास आ रहे हैं, अब हमारे इस साल को ख़त्म होने में लगभग लगभग अगस्त तो गई, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, फिर आ जाएगा आपका इलेक्शंस। बहुत मायने रखे जाएंगे इलेक्शंस के और उसका असर पूरे मार्केट पर पड़ेगा। तो वो देखते हैं कहीं ना कहीं उसका इम्पैक्ट भी पड़ेगा यहाँ पर adani group के ऊपर भी, देखते हैं उसमें क्या होता है। लेकिन यहाँ पर अभी पी रेशियो की अगर बात करें तो बहुत हाईएस्ट है, मतलब 131 का हज़ार पर पहुंचेगा तो वापस ये 200 के आसपास का पी रेशियो पर पहुंच जाएगा ऑलमोस्ट, ऑलमोस्ट यहाँ पर। तो आप ये बात समझिएगा कि यहाँ से लगातार इंक्रीज होता जाएगा, जबकि मैं आपको पहले ही दिखा चुका हूँ अडानी टोटल गैस की जो पीयर कंपैरिजन है, जैसे कि आपका महानगर गैस लिमिटेड हुआ, आपका गुजरात गैस हुआ, ये सभी स्टॉक्स इनके पी रेशो अकेले मिला दो सबके, तब जाकर अडानी टोटल गैस के बराबर नहीं है। अकेला ही इतना पी रेशो लगता है, मतलब अब तो बहुत ही ज़्यादा हो चुका है, बहुत ही ज़्यादा हो चुका है। तो वो कुछ नहीं पता कि नेक्स्ट में क्या होना है, क्या मार्केट इसको वापस वो वैल्यू दे पाएगा या नहीं, तो वो मार्केट क्या कर पाएगा, इतनी वैल्यूएशन वापस दे पाएगा, ये सबसे बड़ी बात है नोट करने वाली। खैर वो तो मार्केट देखिए पहले भी दे चुका है, अभी देने में हिचकेगा नहीं, ये तो बात है, ये तो क्लियर है, लेकिन वो सारी चीज़ें वो किनारे रखिए। मैं यहाँ पर चाहूँगा कि आप सिर्फ और सिर्फ चार्ट पर फोकस करें और चार्ट पर कुछ बन रहा है जो कि आपको नोट करना चाहिए। मैं तो सीधे कहता हूँ कि आप सिर्फ और सिर्फ चार्ट ओपन करके रखिए, ये सब फंडामेंटल, ये सब ये बिल्कुल समझ से बाहर है। तो अभी फंडामेंटल बिल्कुल समझ में आया तो आप सिर्फ चार्ट पर शिफ्ट रहिए, और जो कि मैं हमेशा आपसे कहता हूँ, जब भी मैं इसके ऊपर बात करता हूँ आपसे, मैं कहता हूँ कि फंडामेंटल समझ में नहीं आ रहा, चार्ट पर फोकस करिए, चार्ट ओपन करके देख लिया करिए क्या हो रहा है। और ऐसा बना लीजिए, ये वन डे की कैंडल स्टिक चार्ट है, लगाइएगा और यहाँ पर ड्रॉ कर लीजिए लाइन, ये ट्रेंड लाइन ड्रॉ करना 700 की, और एक और ड्रॉ, ड्रॉ करिएगा कुछ इधर के आसपास 710 रुपये की, इतना आप ड्रॉ कर लेना। ये देखिएगा कि जब तक ये रेंज नहीं निकलेगी, ये 700 से 710 का लेवल जब तक नहीं निकलेगा, मैं आपसे पहले ही कह चुका हूं, जब तक ये क्रॉस नहीं होगा तब तक तेजी आ ही नहीं सकती स्टॉक के अंदर। इस स्टॉक के अंदर मैंने आपसे कहा था कि 800 रुपये पर ध्यान रखिएगा, कहीं ना कहीं सेलिंग पॉइंट होगा। क्या हुआ, वहीं से सेलिंग आई। बस वही बात है कि हम उस चीज़ को समझ नहीं पाते हैं एकदम, और इसके अंदर बहुत तेज सेलिंग आई। तो वो अपनी पहले प्रेडिक्शन जो है ना वो बिल्कुल परफेक्ट निकला। लेकिन इस वक्त मैं आपसे यही कहूँगा, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सपोर्ट है 632 पर, ठीक है, नीचे में यहाँ पर आपका स्टॉक सपोर्ट दे रहा है। देखिए 1 2 3 4 पूरा यहाँ पर रोका गया है, लेकिन नीचे में मैं आपको कहूँगा कि 600 रुपये पर नजर रखो। इस स्टॉक के अंदर 600 रुपये अगर ब्रीच हो गया तो फिर प्रॉब्लम बढ़ जाएगी इस स्टॉक के अंदर, फिर और नए लो आएंगे। लेकिन अगर इसने 700 क्रॉस कर दिया, 700 क्रॉस कर दिया तो फिर बहुत अच्छे लेवल, और उसके बाद आपका सीधे कहीं ना कहीं देखने को मिल सकता है 816। और अगर 816 निकलेगा तो फिर आप ये देखिएगा कि इसके अंदर दमखम बहुत तेज बढ़ेगा। पॉसिबल है आपका 900, 920 तक यहाँ पर जाने की कोशिश करे। उसके बाद तो जब एक रेंज से बाहर निकल ही आया ये स्टॉक, तब तो फिर यहाँ पर चली जाएगा। और ऐसा तभी हो रहा होगा जब अडानी एंटरप्राइजेस भी चल रहा होगा। तो इसीलिए मैं आपसे कह रहा हूँ कि अडानी एंटरप्राइजेस अगर रिकवर हुआ तो बाकी स्टॉक्स के ऊपर थोड़ा सा तो इंपैक्ट देगा ही। स्टॉक पूरे रिकवर नहीं होंगे तो एटलीस्ट यहाँ से 20-20 30-30% का रिटर्न तो यहाँ पर दे सकते हैं। तो ये है पूरी बात अडानी टोटल के लिए। आसान नहीं है 3000 रुपये पर वापस पहुंचना, क्योंकि मार्केट में अब लोग समझ चुके हैं, जो इन्वेस्टर्स हैं वो समझ चुके हैं कि पी रेशियो क्या होता है, क्या होता है कि जब 600 का पी रेशियो होता है स्टॉक की क्या हाल हो सकते हैं। और लोगों ने बहुत पैसा इसके अंदर फंसा कर रखा है, लेकिन लोग निकले नहीं हैं अभी भी, बहुत सारे लोग निकले नहीं है। लेकिन अच्छी बात यह है कि अब यहाँ पर अगर आपका अडानी एंटरप्राइजेस कवर हुआ तो पॉसिबिलिटी बनती है कि यहाँ पर थोड़ा सा आपका रिकवरी देखने को मिले।
धीरे धीरे ही सही लेकिन recover हो सकते हैं। तो ये है सबसे बड़ी बात जो कि आपको नोट करनी चाहिए। बाकी इसके ऊपर कवरेज जो है वो जारी रखेंगे और समझेंगे कि क्या हो सकता है। तो देखेंगे अगर कुछ और समझ में आता है तो उसके ऊपर भी डिस्कस करेंगे। तो आपका क्या कहना है इसके ऊपर कमेंट सेक्शन में कहिए और वीडियो देखने के लिए बहुत धन्यवाद दोस्तों।